जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। defence update bharat पर आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, हमारे DRDO ने युद्ध की उत्पादों पर Covid-19 के बावजूद अपने ध्यान केंद्रित रखता है, मतलब यहाँ पर फोकस रखा हुआ है। सो फ्रेंड्स, इसी साल के defence capex बजट के लगभग एक लाख सैंतीस हजार करोड़ के रुपए के भीतर रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO का ग्यारह हजार तीन सौ पचहत्तर करोड़ रुपए की बजट आवंटन भारत के सबसे अच्छे गवर्नमेंट का अनुदान हो सकता है, जो कि हमारे DRDO के लिए Covid-19 के बावजूद DRDO ने मैन पावर एंड कॉम्बैटिंग में समय बर्बाद नहीं की है और Covid-19 को नियंत्रित कंट्रोल करने के लिए DRDO का योगदान रहा है। जैसे फ्रेंड्स, हमारे सामने यहाँ पर हमारे DRDO की तरफ से पांच बहुत ही खतरनाक वेपन सामने आ जाता है, जो कि फ्यूचर में हमारे आर्म फोर्सेस के लिए फायर पावर कैपेबिलिटीज़ को इन्हांस करेंगे। सो फ्रेंड्स, चलिए बिना देर के इनके बारे में जान लेते हैं। नंबर वन पर यहाँ पर आ जाता है हमारे बहुप्रतीक्षित तेजस एयरक्राफ्ट। जी हाँ, DRDO के लिए 2020 एक के धमाके के शुरू हुआ। जैसे Covid-19 के सिचुएशन में तेजस नावल वेरिएंट को सामने लाया गया था, जो फिर INS Vikramaditya aircraft carrier पर सफलतापूर्वक सक्सेसफुली अरेस्टर लैंडिंग किया था, जो कि यह अभ्यास गोवा में कई बार टेस्ट इसे किया गया था, जिसे साधारण तौर पर शोर बेसिक टेस्ट फैसिलिटीज HBTB कहा जाता है। लेकिन यह टेस्ट कड़ी चुनौती से भरा हुआ था। एक और जीत यहाँ पर आयशा uttam radar को लेकर है। जी हाँ, इसका 125 घंटे उड़ान टेस्ट परीक्षण का पूरा होना था, जो कि air to air, air to surface और एयर टू सी मोड में कई लक्ष्य टारगेट को ट्रैक कर सकता है, जो कि तेजस को एक विश्वस्तरीय लड़ाकू के रूप में खड़ा कर सकता है। ये राडार को तेजस एम के टू वेरिएंट ये प्रोग्राम के लिए भी फ्यूचर को देखते हुए चुना जा रहा है। साथ साथ हमारे DRDO की तरफ से ये uttam aesa radar के एम के थ्री वेरिएंट के ऊपर भी काम किया जा रहा है, जो कि 400 किमी रेंज ट्रैकिंग टारगेट कर सकता है। और नंबर टू में यहाँ पर ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल आ जाता है। जी हाँ, परीक्षण पिछले सितंबर में इसके हाल ही में स्वदेशी कॉन्फ़िगरेशन को मान्य करने के लिए किया गया था, जिसमें made in India booster, airframe और अन्य सिस्टम्स भी शामिल था, जो कि टॉप स्पीड मैक 2.8 के साथ 3500 किलोमीटर टारगेट कर सकता है। सेकंड मिसाइल को अरब सागर में स्टील्थ डिस्ट्रॉयर आईएनएस चेन्नई से दागा गया था, जो कि सक्सेसफुल टारगेट को अचीव किया था। और थर्ड सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ने शिप टू शिप मोड में पिछले दिसंबर में सक्सेसफुल टारगेट को अचीव किया था, जो कि टारगेट में एक जहाज को मारकर और डुबा रहा था। और नंबर थ्री में यहाँ पर हाइपरसोनिक व्हीकल आ जाता है। जी हाँ, 7 दिसंबर 2020 को भारत हाइपरसोनिक स्पीड से सक्सेसफुली वाहन उड़ाने वाले फोर्थ चौथा देश बन गया, जो कि यूएसए, रशिया और चाइना के बाद।
फोर्थ कंट्री बन गया था, जब वो DRDO के प्रौद्योगिकी hypersonic technology demonstrator vehicle HSTDV ने उड़ान भरी थी और सक्सेसफुली टारगेट को अचीव किया था, जो कि 30 किलोमीटर ऊंचाई तक कवर किया था और स्पीड तकरीबन मैक्स सिक्स था और 22 सेकंड उड़ान किया था, मतलब वन सेकंड में 1.3 किलोमीटर से ज़्यादा स्पीड में ये जा रहा था, जो कि हाइपरसोनिक स्पीड कहलाता है, मतलब 7500 किमी पर घंटे प्रति घंटे की स्पीड से। और ध्यान रखें, ये मिसाइल के जरिए बहुत ही कम टाइम में शत्रु को विनाश किया जा सकता है। जैसे अधिकांश क्रूज मिसाइल आज लगभग थाउजेंड किलोमीटर प्रति घंटे की सबसोनिक स्पीड से उड़ान भरती है, जिसे ये सुपरसोनिक फाइटर जेट द्वारा अवरोध के लिए कमज़ोर हो जाती है। एक हाइपरसोनिक मिसाइल जो कि किसी भी एयरक्राफ्ट विमान की तुलना में तेजी से उड़ान भरती है और यहाँ पर हाइपरसोनिक मिसाइल अपने टारगेट लक्ष्य को भेदने से पहले ही उससे मार देता है। और नंबर फोर में यहाँ पर आ जाता है anti tank guided missile, जी हाँ ATGM, जो कि 2020 में DRDO ने ATGM anti tank guided missile को सक्सेसफुली परीक्षण किया था, जो कि DRDO ने एक हेलीकॉप्टर लॉन्चेड ATGM के तीन उड़ान परीक्षण टेस्ट को सक्सेसफुली पूरा किया था, जो कि दुनिया के सबसे एडवांस्ड ATGM हथियारों में से एक होता है। और सितंबर 2020 में लेजर गाइडेड ATGM का टेस्ट अर्जुन टैंक से सक्सेसफुली किया गया था। इसे फर्स्ट फेज में बैटलफील्ड के लिए अर्जुन टैंक पर भी लगाया जा सकता है। और नंबर फाइव में anti radiation missile Rudram आ जाता है, जो कि DRDO ने 2020 अक्टूबर में देश की फर्स्ट पहली स्वदेशी anti radiation missile Rudram को सफलतापूर्वक परीक्षण किया था, जो कि स्पेशल मुख्य रूप से दुश्मनों के राडार को नष्ट करने के लिए व्यवहार किया जाता है। इसे अपने S U thirty M K I fighter aircraft से लॉन्च किया गया था। यह anti radiation Rudram missile inertial navigation systems या ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम्स GPS द्वारा प्रारंभिक भाग के लिए निर्देशित होता है और लक्ष्य के करीब मिसाइल पॉसिव होमिंग हेड का अनुसरण करता है, जो दुश्मनों के राडार तक पहुंचाता है और लक्ष्य को हिट कराता है। नंबर सिक्स में यहाँ पर स्मार्ट टॉर्पीडो आ जाता है, जी हाँ, जो कि एक supersonic missile assisted release of torpedo होता है, मतलब मिसाइल के जरिए टॉर्पीडो रिलीज किया जाता है, फायर किया जाता है। यह टॉर्पीडो अक्सर दुश्मनों के युद्धपोत के लिए खतरा होता है। यह DRDO के द्वारा बनाए गए एक advanced light weight anti submarine torpedo systems होता है, जो कि पहले से व्यवहार पारंपरिक टॉर्पीडो से कहीं अधिक दूरी तक मार कर सकता है। और फ्यूचर को देखते हुए, एनिमी को देखते हुए ध्यान रखें कि बड़ी बात यह है कि हमारे DRDO प्रमुख अपनी पारंपरिक भूमिका से समझौता किए बिना Covid-19 विरोधी प्रोडक्शन को वितरित डिलीवरी करने के लिए आगे है, मतलब यहाँ पर काम किया जा रहा है।
और Covid-19 के बावजूद डिजाइन और डेवलप परियोजना को बंद भी नहीं किया है, जो कि हमारे के, हमारे देश के लिए एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट साबित होता है। और हर सिचुएशन में ये वेपन्स, ये युद्धास्त्र हमारे साथ दुश्मनों को टारगेट करने के लिए खड़े रहेंगे। सो फ्रेंड्स, ये था लेटेस्ट अपडेट। आशा करता हूँ लेटेस्ट अपडेट आपको जरूर अच्छा लगा होगा। एक बड़ा कमेंट कीजिए, एक बड़ा थम्स अप दीजिए, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।